नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, जिस तरीके से पश्चिम बंगाल के Mominpur और Ekbalpore में जो हिंसा देखने को मिली है, जिसमें पूरी तरीके से बंगाल की प्रशासन, बंगाल की CM mamata banerjee से रोकने में नाकामयाब साबित होती हुई दिखाई दी और जिस तरीके से यह हिंसा बढ़ती गई तो इसको लेकर के अब central forces की डिमांड हो रही है कि वहां पर इसको तैनात किया जाए। आपको बता दें कि इसको लेकर के Calcutta High Court में एक PIL दाखिल की गई है, जिसमें कि सीधे तौर पर न्याय की गुहार लगाई गई है और ये कहा गया है कि Kolkata में central forces को वहां पर तैनात किया जाए। आपको बता दें कि इससे पहले भी BJP नेता Sukanta Majumdar ने बाकायदा Amit Shah गृह मंत्री को लेटर लिख करके वहां पर यह मांग की थी, जिसके बाद अब Calcutta High Court में एक PIL दाखिल की गई है और इसमें यह मांग की गई है। बता दें, पश्चिम बंगाल के Mominpur में बीती रात हिंसा के बाद दो समुदायों के बीच तनाव पैदा हो गया। इसे लेकर BJP नेता और नेता प्रतिपक्ष suvendu adhikari ने केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah और बंगाल के राज्यपाल को पत्र लिखकर तत्काल कार्रवाई की मांग भी की है। बता दें कि आज राज्यपाल के साथ उनकी मुलाकात भी हो सकती है। इसके साथ ही उन्होंने गृह मंत्रालय से केंद्रीय बल तैनात करने का भी आग्रह किया है। बता दें कि पश्चिम बंगाल के Ekbalpore, Mominpur जैसे इलाकों में बड़े स्तर पर हंगामा देखने को मिला था। बीती रात कई वाहनों में तोड़फोड़ और आगजनी भी की गई थी। बता दें, इसको लेकर के BJP ने सीधे तौर पर mamata banerjee पर आरोप लगाया है, प्रशासन पर आरोप लगाया है और उनकी नाकामयाबियों की पोल खोल दी है। बता दें कि BJP के नेताओं ने यह कहा है कि ये mamata banerjee द्वारा सुनियोजित साजिश थी जिसे इस तरीके से अंजाम दिया गया है। इसी के साथ ही ये भी आरोप लगाया जा रहा है कि mamata banerjee पश्चिम बंगाल को बांग्लादेश बनाना चाहती हैं, जिसकी वजह से इस तरीके की हिंसा और आगजनी हर बार देखने को मिल रही है। वहीं वकील और BJP नेता प्रियंका टिबरेवाल ने Mominpur मामले में कोर्ट की निगरानी में निष्पक्ष जांच की मांग को लेकर हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। बता दें, शहर की पुलिस द्वारा Ekbalpore में हिंसा को न रोकने और रोकने में असमर्थ होने के बाद Kolkata में केंद्रीय बलों की तत्काल तैनाती की मांग करते हुए Calcutta High Court में जनहित याचिका यानी कि PIL को दायर किया गया है। बता दें कि Kolkata के Mominpur के मयूरभंज इलाके में सांप्रदायिक तनाव के बाद BJP ने mamata banerjee सरकार पर जमकर हमला बोला। bengal bjp के अध्यक्ष Sukanta Majumdar ने mamata banerjee पर निशाना साधते हुए आरोप लगाया कि पश्चिम बंगाल को पश्चिम बांग्लादेश बनाने की साजिश रची जा रही है। मयूरभंज इलाके में अनुसूचित जाति के लोगों को हटाकर एक विशेष समुदाय के लोगों को बसाने की पूरी तरीके से साजिश चल रही है, जैसा कभी केरल में होता था। इसी के साथ ही बता दें कि आज Sukanta Majumdar को Mominpur जाते समय रास्ते में पुलिस ने हिरासत में ले लिया। इस बीच Mominpur में हिंसा को लेकर suvendu adhikari के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल आज दोपहर तीन बजे राज्यपाल से मुलाकात भी कर सकता है। आपको बता दें कि रविवार को Mominpur इलाके में एक के बाद एक वाहनों में तोड़फोड़ की गई थी, ईंट और पत्थरबाजी भी की गई थी। Ekbalpore थाने को घेर कर विरोध दर्ज कराया गया था। Kolkata पुलिस ने इलाके में भारी छापेमारी कर स्थिति पर काबू पा लिया। पुलिस की गश्त जारी है। फिलहाल Mominpur इलाके में आज ईंटों के टुकड़े और टूटी बाइक और देखे जा सकते हैं। इस बीच BJP के प्रदेश अध्यक्ष Sukanta Majumdar को Mominpur में मौके पर जाने से रोक दिया गया। Sukanta Majumdar के काफिले को चिंगरी हाटा मोड़ पर बैरिकेड्स लगाकर रोका गया। BJP प्रदेश अध्यक्ष की पुलिस से नोकझोंक भी हो गई। राज्य भाजपा पुलिस की अति सक्रियता के खिलाफ उच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटा चुकी है। बता दें कि बालूरघाट से BJP सांसद ने चेतावनी दी है कि धारा 144 ना होने पर भी उसे कैसे रोका जा सकता है। उन्होंने कहा कि Mominpur में अनुसूचित जाति के लोगों पर हमला हो रहा है। सभी TMC के कार्यकर्ता थे, थाना दखल कर लिया गया था, पुलिस निसहाय थी, वो जहां रहे थे पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। बंगाल को बांग्लादेश बनाने की साजिश चल रही है, गांव पर कब्जा करना चाहते हैं जैसा केरल में कभी होता था। इस बीच अमित मालवीय ने भी Mominpur हिंसा की तस्वीरें और वीडियो अपने Twitter पर शेयर की है। बता दें, उन्होंने कहा कि पुलिस को 48 घंटे का समय दिया गया था, लेकिन प्रशासन स्थिति को संभाल नहीं पाया। हम जाएंगे और सभी पक्षों से इलाकों में शांति बनाए रखने को कहेंगे। हालांकि पुलिस सुकांता की टिप्पणियों से सहमत नहीं हुई, उसे चिंगरीहाटा से गिरफ्तार कर लाल बाजार सेंट्रल लॉकअप में ले जाया गया। इस बीच विपक्ष के नेता suvendu adhikari ने राज्यपाल लॉ गणेशन और गृह मंत्री को पत्र लिखकर Mominpur की घटना का विरोध दर्ज कराया है। Mominpur में शनिवार से तनाव का माहौल था। रविवार को कई गाड़ियों में तोड़फोड़, पथराव और बम फेंकने की घटना सामने आई। बता दें, देर शाम Ekbalpore पुलिस थाने का घेराव किया गया। वहां भारी पुलिस बल तैनात किया गया। मौके पर आरएएफ तैनात है। बता दें कि मिलाद उन नबी के मौके पर झंडा लगाने को लेकर विवाद शुरू हुआ। अभी भी तनाव की स्थिति लगातार वहां पर बरकरार है, जिसको देखते हुए Calcutta High Court में PIL दायर की गई है और सीधे तौर पर Calcutta High Court से न्याय की गुहार लगाई गई है। कहा गया है कि central forces को वहां पर तैनात किया जा सके, जिससे कि बार-बार जो ये हिंसा की घटनाएं हो रही हैं या फिर जो लोगों का नुकसान हो रहा है, कत्लेआम हो रहा है, वो चीजें ना हो सके और राज्य में शांति स्थापित हो सके। आपको बता दें कि इससे पहले भी कुछ दिनों पहले देखने को मिला था कि किस कदर वहां पर हिंसा देखने को मिली थी।
और तमाम जो लोग हैं सड़कों पर उतर आए थे। पत्थरबाजी, तोड़फोड़, आगजनी की घटना एक बार पहले भी हो चुकी है। इसके बावजूद कल ये घटना फिर से देखने को मिली जब दो पक्षों में आपस में झड़प हो गई और इसको लेकर के अभी भी बंगाल की प्रशासन इसको काबू पाने में असमर्थ है। इसी के साथ ही पूरी तरीके से यहाँ पर राज्य सरकार की नाकामयाबी झलकती है, ममता सरकार की नाकामयाबी झलकती है कि कैसे इस हिंसक गतिविधियों को वो रोकने में नाकामयाब रही, जिसके बाद लगातार ये मांग की जा रही है कि वहां पर central forces को नियुक्त किया जा सके ताकि स्थिति पर काबू पाया जा सके। इसी के साथ ही समय-समय पर बंगाल में राष्ट्रपति शासन की भी मांग की जाती है और कहा जाता है कि ममता सरकार जो है कभी भी अपनी राज्य में सुरक्षा व्यवस्था को लेकर के, वहां पर शांति व्यवस्था को लेकर के स्थिति को संभालते हुए नजर नहीं आई है। हमेशा से ही ये जो हिंसक गतिविधियां हैं लगातार देखने को मिलती हैं और ये साबित करता है कि कैसे ममता सरकार में हमेशा बंगाल में ये दहशत का माहौल रहता है। वहां के लोग दहशत में जीने को मजबूर हैं क्योंकि लगातार एक पक्ष के द्वारा उन पर हमला किया जाता है, लेकिन इसके बावजूद CM mamata banerjee उन पर एक्शन लेते हुए नहीं दिखाई देती, उन्हें रोकते हुए नहीं दिखाई देती। जिस तरीके से ये मांग की जा रही है, अब तो Calcutta High Court में ये PIL भी दाखिल की गई है। इससे पहले Sukanta Majumdar ने गृह मंत्री Amit Shah को लेटर लिखा था और उनसे भी ये मांग की थी कि वहां पर central forces को तैनात किया जाए। तो ये माना जा रहा है कि अब ममता सरकार का खेल खत्म होने वाला है और वहां पर जल्द ही आ, central forces जो हैं वो तैनात कर दिए जाएंगे ताकि राज्य में फिर से इस तरीके से हिंसक घटनाएं न देखनी पड़े और जिस तरीके से आगजनी और तोड़फोड़ की जो भयावह तस्वीरें आई हैं सामने, वैसी तस्वीरें दोबारा बंगाल से ना आनी चाहिए। आपको बता दें कि बंगाल में ये स्थिति आज की नहीं है, हमेशा से ये चीजें देखने को मिल रही है कि कैसे वहां पर एक खास समुदाय के द्वारा लगातार इस तरीके की हिंसक झड़प देखने को मिलती है। अभी कुछ दिनों पहले ही वहां पर देखने को मिला था। इससे पहले जब विधानसभा चुनाव समाप्त हुए थे उसके बाद भी किस तरीके से हिंसक घटनाएं वहां पर देखने को मिली थी। कई BJP नेताओं को कत्ल कर दिया गया था, उनकी हत्या कर दी गई थी, ये तस्वीरें सामने आई थी। इसी के साथ ही आज जो देखने को मिल रहा है कि रविवार को कैसे Mominpur, Ekbalpore समेत कई जो इलाके हैं वहां पर इस तरीके से तोड़फोड़, आगजनी की जो तस्वीरें सामने आई है, ये बार-बार सिद्ध करता है कि mamata banerjee जो हैं वो लगातार सुरक्षा को लेकर के, कानून व्यवस्था को लेकर के हमेशा उनमें चूक नजर आती है और वो बंगाल राज्य को संभालते हुए नजर नहीं आ रही हैं, जिसकी वजह से बार-बार वहां पर ये मांग की जाती है कि central forces की तैनाती कर दी जाए या फिर राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाए, जिससे राज्य में शांति व्यवस्था बरकरार रह सके और जो बार बार हिंसक घटनाएं देखने को मिलती है बंगाल में, वैसी घटना देखने को ना मिल सके। आपको बता दें, जिस तरीके से बंगाल के तमाम इलाकों में रविवार को जो हिंसक घटनाएं देखने को मिली, किस तरीके से आगजनी की जो तस्वीरें सामने आई, जिससे कि दिल दहला देने वाली ये जो साफ इमेज है वो दिखाई देती है और बंगाल सरकार की नाकामयाबी इससे साफ साफ दिखाई देती है, जिसको लेकर के अब Calcutta High Court में PIL दायर की गई है और ये मांग की गई है कि वहां पर central forces की तैनाती कर दी जाए। आपको बता दें, जहां इससे पहले BJP के नेता Sukanta Majumdar ने भी गृह मंत्री को लेटर लिख के ये डिमांड की थी कि वहां पर central forces की तैनाती कर दी जाए ताकि राज्य में शांति सुरक्षा बढ़ सके, वहां पर बनी रह सके और ये हिंसक घटनाएं ना देखने को मिले। तो वहीं एक नई बात सामने आ रही है कि वहां पर पुलिस ने धारा 144 भी लागू कर दी है और ये धारा 144 राज्य में 10 अक्टूबर से लेकर के 12 अक्टूबर तक के लिए ही रहेगी। फिलहाल जिस तरीके से बार बार ये जो हिंसक घटनाओं की तस्वीरें सामने आती रहती है बंगाल से, उसको लेकर के ये कहना गलत नहीं होगा कि ममता राज में हमेशा से ही ऐसी घटना होती रहती है। इसके बावजूद mamata banerjee से सीख लेती हुई नजर नहीं आती और हर आए दिन में ऐसी तस्वीरें सामने आती हैं जिससे ये साबित होता है कि किस कदर बंगाल में जो लोग हैं वो दहशत में जीने को मजबूर हैं। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे के और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।